हेलो फ्रेंड्स, मैं जमील अहमद। स्कूल सीरीज़ की इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि आखिर एग्ज़ाम के करीब आते ही हम लोगों की या तमाम स्टूडेंट्स की पढ़ाई की क्षमता 2 से 3 गुना बढ़ जाती है। आखिर क्या ऐसा कारण है? शुरू में वही टीचर, वही गार्जियन हमको बराबर इस बात की तनकीद करते हैं कि आप अपनी पढ़ाई पे ध्यान दें, ज़्यादा समय दें, लेकिन शुरुआत में हम 2 से 3 घंटा पढ़ना भी हमारे लिए भारी होता है। लेकिन जैसे जैसे एग्ज़ाम करीब आता है हमारी क्षमता अपने आप बढ़ना शुरू हो जाती है। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में कि आखिर वो 5 कौन सी ऐसी tips हैं जिनकी मदद से हम अपनी पढ़ाई की क्षमता को 3 से 4 गुना या 2 से 3 गुना बढ़ा पाएंगे। तो आइए बात करते हैं पहले टिप की। अपने पढ़ाई के समय को सुनिश्चित करें। बहुत सारे छात्रों को सुबह जल्दी उठ के पढ़ना ज़्यादा अच्छा लगता है। इस तरीके से उनको पढ़ी हुई चीज़ें ज़्यादा देर तक याद रहती हैं। इसके उल्टे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको रात में पढ़ना ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये हर इंसान की, हर छात्र की अपनी अलग अलग कैपेसिटी है। तो आप इस बात की एनालिसिस कीजिए कि क्या सही में आपको सुबह उठ के पढ़ना अच्छा लगता है, चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं या नहीं, या सिर्फ आप अपने माता-पिता की बात को मान रहे हैं। ऐसा करने से आपका बहुत नुकसान है। तो आप अपनी पढ़ाई को अच्छे तरीके से कीजिए और समय सुनिश्चित कीजिए जब आप अपनी पढ़ाई से मैक्सिमम गेन कर पाएँ। अब बात करते हैं दूसरे टिप की। आप अपने पढ़ाई का एक प्लान बनाइए। बहुत सारे ऐसे छात्र जो कोचिंग जाते हैं या फिर स्कूल में जाते हैं, ज़्यादातर समय उनका कोचिंग या स्कूल में चला जाता है, लेकिन वहाँ से आने के बाद जो भी चीज़ें आपने पढ़ी हैं, आपके पास कोई प्लान है उसको रिवाइज़ करने का? अगर प्लान नहीं है तो वो चीज़ें सिर्फ एक कथा बन के रह जाएगी, जबकि उन सारी चीज़ों पे आपसे सवाल किया जाएगा। अगर आपको वो चीज़ें अच्छी तरीके से रिवाइज़ नहीं हैं, अच्छी तरीके से आपको याद नहीं है, आपने कॉन्सेप्ट को रिवाइज़ नहीं किया है, तो एग्ज़ाम में आप उन चीज़ों को रिकॉल नहीं कर पाएंगे और फाइनली आपके मार्क्स बहुत ही कम आएंगे। अतः आप कामयाबी की ओर अग्रसर नहीं होंगे। आइए बात करते हैं तीसरे तरीके की। अपनी पढ़ाई में टेक्नोलॉजी की मदद लें। अगर कोई कॉन्सेप्ट आपको समझ में नहीं आ रहा है या कोई लेक्चर आपका छूट गया है, आजकल बहुत सारी कोचिंग्स या स्कूल अपने टीचर की क्लासेस का लाइव वीडियो भी यूट्यूब पे रखते हैं। अगर नहीं भी है और आपको कुछ नहीं समझ में आया है तो आप उस सेम टॉपिक को यूट्यूब पे सर्च कीजिए, वही टॉपिक डिफरेंट टीचर्स के द्वारा पढ़ाया जा रहा होगा।
आप कोई सा भी 2-3 वैरायटी का वीडियो लीजिए और उसको इत्मीनान से बैठ के देखिए। हर टीचर का पढ़ाने का स्टाइल अलग होता है। हो सकता है कि किसी टीचर का स्टाइल आपको सूट करे और आपको वो कॉन्सेप्ट पूरी तरह समझ में आ जाए। तो टेक्नोलॉजी के इस दौर में आप क्यों पीछे हैं? अपनी पढ़ाई में भी टेक्नोलॉजी को शामिल कीजिए। आइए फ्रेंड्स, बात करते हैं चौथे टिप की। अपनी स्टडी के ड्यूरेशन को खुद डिसाइड करें। ऐसा ना हो कि बहुत सारे टॉपर्स के वीडियो या उनसे बातचीत करने के बाद या अपने माता-पिता के अनुसार या अपने टीचर की राय के अनुसार आपने ये पूरी तरह प्लान कर लिया है कि मुझे डेली 5 घंटा, 4 घंटा, 3 घंटा पढ़ना है। नहीं, ऐसा बिल्कुल गलत है। आप अपनी बॉडी की क्षमता को खुद समझिए और देखिए कि एक सिटिंग में आप 1 घंटा पढ़ पाते हैं, आधा घंटा पढ़ पाते हैं या लगातार आप 2 घंटा पढ़ पाते हैं। ये सब आप पे निर्भर करता है। लेकिन बेहतर तो ये होगा कि आप अपनी स्टडी टाइम में बीच-बीच में ब्रेक लें और उस ब्रेक में पढ़ी हुई चीज़ों को रिकॉल करें। उसमें कुछ आप खाएं भी, जिससे आपको पूरी तरह एनर्जेटिक रहने में मदद मिले। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं पांचवें और आखिरी टिप की। अपनी सेहत का खास ध्यान रखें। अगर आप सेहतमंद नहीं हैं और रात दिन पढ़ाई की चिंता कर रहे हैं तो चिंता करने से तो रिजल्ट नहीं आने वाला। आपको प्रॉपर पढ़ाई करनी ही होगी और उस पढ़ाई करने के लिए आपको अपने दिमाग को हेल्दी रखना पड़ेगा। अगर आपका शरीर हेल्दी है तो आपका मन भी हेल्दी होगा और आपका पढ़ाई में पूरी तरह से मन भी लगेगा। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखते, टाइम से खाना नहीं खाते, पूरी नींद नहीं लेते, व्यायाम नहीं करते, तो होगा क्या? चीज़ें सब कुछ ठीक चलती हुई रहेंगी। कहीं ऐसा ना हो कि एग्ज़ाम के 10 दिन पहले आप बीमार पड़ जाएं। बस आपकी एक बीमारी, आपका सेहत याफ्त ना होना सारे प्लान पे पानी फेर देगा। तो आप अपनी पढ़ाई में सेहत का ज़रूर ध्यान रखें। तो दोस्तों, ये थे 5 ऐसे तरीके जिनकी हेल्प से आप अपनी पढ़ाई की क्षमता को 3 से 4 गुना बढ़ा सकते हैं। शर्त यह है कि इन सारे तरीकों को आप ईमानदारी से अपनी डेली की रूटीन में शामिल कीजिए। ऐसा करने से आपको खुद ये नज़र आएगा कि कुछ दिन बाद या साल के अंत में आपकी पढ़ाई की क्षमता 3 से 4 गुना बढ़ गई है। उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और स्कूल सीरीज़ की इस तरह की और सारी वीडियोस के लिए आप jagran Josh के स्कूल सेक्शन को लॉग इन कीजिए।